नमस्कार दोस्तों अगर आप हर्याना में गौवर्यमेंट जोब की तैयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए है इस चनल पर आपको हर्याना जिक्के की समझे कुछन बताए जाएंगे और इस चनल पर आपको नेक्स शीटी की तैयारी भी करवाए जाएगी इस चनल शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा ताकि आने वाली वीडियो आपको मिलते रहें चलो शुरू करते हैं पहला क्यूशन है हर्याना की राजदानी कौन सी है इसका आंसर है चंदिगड चंदिगड पंजाब और हर्याना की सहुत राजदानी है और चंदिगण एक केंदे साथी पर्देश भी है। हर्याना से ओकर कौन से नदी बैठती है? इसका आंसूर है यमना नदी। हर्याना और उत्रपर्देश की सीमा बनाती है जिसके काड़ ये परमुग नदी बन जाती है। हर्याना को एक अलग राजे के रूप में किस वर्ष स्थापित किया गया था? इसका आंसूर है एक नॉबर 1966 को पंजाब से अलग किया गया था। हर्याना के पहले मुखिमंत्र कौन थे? इसका आंसूर है भगवत ज्याल सर्मा। हर्याना की अधिकारिक बहसा कौन सी है इसका आंसर है हिंदी हर्याना का कौन सा सहर स्टील स्टी के नाम से जना जाता है इसका आंसर है हिसार हिसार उंप्रकाह जिंदल के परिवार से समनित है हर्याना का मुख्य तयार कौन सा है इसका आंसर है तीज हर्याना में सबसे लोगपिरे खेल कौन सा है फुस्ती हर्याना का राज्य पुस्प कौन सा है इसका आंसर है कमल हर्याना का कौन सा जिला अपने उच दुख्द उत्पादन के लिए जन दाता है इसका आंसर है करनाल करनाल कोर उसीम मनोरलाल खटर से संबंदित है जो के वर्थमान में करनाल के सांसद है हर्याना में 1526 में कौन सी पर्षिट लड़ाई लड़ी गई थी इसका आंसर है पानीपक की पहली लड़ाई नविन्तम जनगर्णा के अनुसार हर्याना की साख्षता दर कितनी है इसका आंसर है 76.4% हर्याना से सम्मझित पर्षिद बाहरते अंतिक्स जातर कौन है इसका आंसर है कलपना चावला हर्याना का कौन सा सहर ग्रीन सिटी के नाम से जाना जाता है इसका आंसर है पंच गुला हर्याना का पारंप्रिक नर्ट्य कौन सा है दमाल गुरुग्राम में कौन सा अधोगी छित्र फर्मुक है इसका आंसर है सुसना प्रोधोगी की और वियापपार प्रेकरिया आउर्सोर्सिंग वीडियो को लाइक सेर और चैनल को सबस्कारिब करना मत भूलेगा ताकि आने वाले वीडियो आपको मिलती रहें इस चैनल पर रेले प्रिस के SI और कॉंस्टेबल के GS कुषिन भी करवाए जाएंगे और इस चैनल पर आने वाले एक्जाम मतलब नहीं जो गवर्मेंट जोब निकलेगी उनकी डिटेल भी इस चैनल पर आपको बताए जाएगे वीडियो को लाइक सेर और चैनल को करना मत भूलेगा धन्यवाद